जो लोग अपनी तुलना दूसरे व्यक्टी से करते हैं उन्हें याद रखना चाहिए कि शिवर और चंदमा अपने अपने समय पर ही चमकते हैं हम आज बात करेंगे भावानी जी के बारे में भावानी देवी जी का जन 27 अगस 1993 को तमिलना डुचे नहीं में हुआ था है इनके पिता है मंदिर के एक पुजारी है और माता ग्रेहरी है भावानी देवी जी ने मुरुगा धनुसकोडी कर्स हायर सेकंडरी स्कूल और सेंट जोसेफ इंजिनिंग कॉले से सिच्छा उत्ति भावानी देवी जी ने शुरुआत में तलवार बाजी में दिल्चपस्वी के तौर पर सीखना शुरू कर दिया लेकिन बाद नहीं है उनका जुनूर बन गया और उन्होंने इसी में अपना केरियर डूड़ने का निरड़ा कर लिया था हायर सेकंडरी परिक्षा के बाद भावानी देवी जी ने तलवार बाजी के गुर सीखने के लिए केरल के थाला सेस्टी में स्पोर्ट्स अथॉर्टी और इंडिया एस ए आई में दाखिला लिया ये भारत के उन गिने चुने संस्थान जहां पे तलवार बाजी का परसे चंग दिया जाता है भावानी भावानी देवी ने सबसे पहले 2009 में राष्ट मंडल चैंपियंशिप में काश्य पदक जीता इसके पाद भावानी देवी जी ने 2010 में इंटरनेशनल ओपेंड दोजार दस में कैड़ेट एशियन चैंपियंशिप 2012 में कॉमन वेल्थ चैंपियंशिप 2015 में अंडर 23 एश्य चैंपियंशिप 2015 में फ्लेमिंग ओपेंड में काश्य पदक जीता भावानी देवी जी ने साल 2014 में फिलिपिन सी में हुई एश्याई चैंपियंशिप अंडर 23 में रज़त पदक जीता ऐसा करने वाली वैग पहली भारती मैला थी भावानी देवी ने 2019 में कैन्बरा में भावानी देवी जी ने 14 मार्च 2021 में टोकियो ओलम्पिक के लिए क्वालिफाई किया उनसे पहले कोई भी भारती आज तक ओलम्पिक में क्वालिफाई नहीं कर पाया है ना बाईला ना फुरुष्ट हम इनके उच्जल भविश्य की कामना करते हैं और बहुत बहुत लगी हो तो प्लीज लाइक कमेंट एंड सस्क्राइब थैंक यू